योगी सरकार में खनन पर प्रतिबंध लगने के बाद खनन माफियाओं ने खनन का अब एक और नया तरीका इजाद किया है खनन माफियाओं ने पाइपों के जरी जमीन के अंदर से खनन करना सुरू कर दिया जिसकी किसी को भनक तक नहीं लगी और कुछी मैदों में खनन वाली लगभग जगा 60-70 फिट गहरा तलाब बना डाला क्या है पुरा मामला आईए जानते हैं सोनु अंसारी की इस खास रिपोर्ट में देखने में आपको समाने तलाब जैसा लग रहा होगा लेकिन जब हम आपको इसके बारे में बताएंगे तो आप दातों तरे उंगली दबाने पर मजबूर हो जाएंगे दरसल ये तलाब 60-80 से फिट गह रहा है और इसी तलाब से जमेन के नीचे खनन गिया जा रहा था ये पूरा खनन वेक्यूम के मदद से किया जा रहा था जिसमें पहले एक तलाब बनाया गया फिर उसमें दो पाइप जमीन के नीचे डाले इसमें एक पाइप से पातल से र पानी को दोबारा से पाताल यानी उसी तालाब में छोड़ दिया जाता था मतलब ये कि खरनन माफिया जमेन को अंदर ही अंदर खोखला कर रहे थी और किसी को भनक तक नहीं लगी इस गड़बड जाले के लिए ताजिस्टों क्रेसर और अनिबक माफियों ने एक खेत किराय पलिया जिसका वो 75,000 रुपए प्रतिमाह के हिसाब से किराया देते थे उस खेत के चारों तरफ गन्ने के खेत थे ताकि किसी को इस खरनन का पता न चले खरनन का काम यहां दिन रात किया जा रहा है रोजाना 40-50 अस्ट्राली बालू को यहां से सप्लाई किया जाता था ऐस पलिसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इन खन्नमा फ्याओं ने जमेन को कितना खोकला कर दिया है पुलिस को जब इसकी भनक लगी तो यहां खनन अधिकारियों के साथ छापा मारा जब छापा मारा गया तो पाइप से बालू निकल रही थी दूसरे पाइप से पानी वापस भेजा जा रहा था और ट्रालियों में डंपर से बालू सप्लाई किया जा रहा था इस नजारे को देखकर अधिकारियों के हो सुड़ गये क्योंकि उन्होंने भी आस तक खनन का ऐसा तरीका नहीं देखा था अधिकारियों ने जब एक किलोमीटर दूर गन्ने के ख खनन का खुलासा हुआ मोहिमों के पाकर खनन माफिया तो फरार हो गये लेकिन पुलिश ने खनन करने वाले लोगों के खिलाप मुकदमा दर्ज कर घटना इस्थल मसीनों एवं करणों के साथ कमपनी को सील कर दिया साथ ही वहाँ प्यस्टी तैनाद कर दी गई है ताकि अंजाम दे रहे हैं विखास का ग्वीनियम अदिनियम उन्नी सो सद्दावन की धारा चार एवं में किस और उत्तर परदेश उखनीज परियार परियाम उबली उंसी निसो तिल्सट की धारा तीन एवं सद्दावन के अंदर गई है और इसमें सक्टे सब्सक्तारवाई की जाएगी कि भाईश म अगर हमारे संग्यान में आती है हम खनंन के गुरूप सब्सक्त कर गई है तो किसे तो टोडल कितने लोगे खिलाब इस मौमने में आफ़ेद आज की गई है इसमें खनंन के जो ताज क्रेशर्स हैं उनके मालिक के खिलाब इसमें मुगर्ना पंजीगित के आगया है एवं जाज के दोवान जो लोग इसमें आएंगे, उनके खिलाब सच सथ कारवाई की गई है, और इस जगह पर खनान होजा था, वहाँ पर हमने सीज कर दिया है, उनी जितने भी वहाँ पर उपकरन लगे थे, और वहाँ पर P.S.E. हमने लगा दी थे.